हेलो फ्रेंड्स, welcome back. मैं हूं Neetu sati. आज मैं आपके लिए ये ब्यूटीफुल सा eyemakeup लाई हूं। स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। बिगनर्स है तब भी आप इजीली क्रिएट कर सकते हैं कैसे करना है ये eyemakeup. एंड तक ज़रूर देखिएगा अगर सारी चीज़ें अच्छी तरीके से समझ नहीं है तो। चलिए स्टार्ट कर कर तो एक आई पे मैं कर चुकी हूँ, दूसरी आई पे करने से पहले मैं यहाँ पर एक आईब्रो डिफाइन कर लेती हूँ, क्योंकि आईब्रोज़ के बिना हमें मेज़रमेंट नहीं मिलेगा कि हमारी आईज़ का कहाँ तक हमें eyemakeup करना है। तो आईब्रो बनाने के लिए मैंने, आप देख सकते हैं, मास्क ये पैलेट का यूज़ किया है। बहुत अच्छी पैलेट है ये, इसमें चार शेड्स आपको मिल जाते हैं। मैंने एक नॉर्मल सी आईब्रो क्रिएट कर ली है। अब मैं इसको फिल कर लूँगी। तो दोनों शेड मिक्स करके ही मैं आईब्रोज़ को फिल कर रही हूँ। तो इस तरीके के आई dummy प्रैक्टिस के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। अगर आपको eyemakeup करने में प्रॉब्लम होती है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके की eyemakeup क्रिएट करना चाहते हैं, तो ये आई dummy आपकी प्रैक्टिस के लिए बेस्ट होते हैं। तो यहाँ मेरी आईब्रोज़ अच्छी तरीके से डिफ़ाइन हो चुकी है। अब हम नेक्स्ट जो है eyemakeup के स्टेप की तरफ बढ़ेंगे। तो सबसे पहले ट्रांजिशन शेड लेने के लिए मैंने एक पीच कलर का शेड पिक किया है। जो हमारी क्रीज एरिया होती है, जहां हमारी आई फोल्ड होती है, उससे ऊपर हमें ट्रांजिशन शेड अप्लाई करना होता है। आप देख सकते हैं आईब्रो के जस्ट नीचे आपको ट्रांजिशन शेड अप्लाई करने होते हैं। ट्रांजिशन शेड जो है वो आपकी आई शेडो पैलेट में जो भी लाइट शेड होंगे वो सारे ही ट्रांजिशन शेड होंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ये शेड अप्लाई करना है। एक फ्लफ़ी ब्रश मैंने लिया है, ब्रश को ध्यान से देख लीजिए, फ्लफ़ी ब्रश से ही मैं ब्लेंड करूँगी। और जब आप ब्लेंड करते हैं तो ब्रश को थोड़ा पीछे से पकड़िए और आपको ब्लेंडिंग में प्रॉपर ध्यान देना है। इस तरीके से आपको ब्लेंडिंग करनी है। नेक्स्ट मैं इससे थोड़ा सा डार्क आई शेडो का कलर लूँगी। ब्राउन शेड मैंने पिक किया है। आप देख सकते हैं एक डोम शेप का ब्रश मैंने लिया है। अब मैं इसे प्रॉपरली अपनी क्रीज एरिया पर प्लेस करूँगी। तो इस तरीके से पहले मैंने इस शेड को प्लेस कर लिया है। अब नेक्स्ट मैं इसकी ब्लेंडिंग करूँगी। तो आपको अब लाइट लाइट हैंड से जो है ब्लेंडिंग करते जानी है और इस तरीके से ब्लेंडिंग करनी है कि जितनी भी हार्श लाइन थी कोई लाइन ना दिखाई दे, आपके आई शेडो का जो शेड है वो आपस में मिक्स हो जाए, लाइट शेड जो है डार्क शेड के साथ मिक्स हो जाए। तो आप देख सकते हैं जो ट्रांजिशन शेड है वो क्रीज वाले एरिया के शेड के साथ अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। तो मैं इस तरीके से सी शेप में ये आई शेडो लगा रही हूँ। और ब्लेंडिंग पे आपको अच्छा ध्यान देना है और एक से दो मिनट का टाइम लीजिए और अच्छी तरीके से ब्लेंडिंग कीजिए। अब मैंने नेक्स्ट फ्लफ़ी ब्रश अगेन लिया है और दोनों शेड को मैं आपस में मिक्स कर रही हूँ। ये आई dummy में मेकअप आप देखते हैं तो आपको और अच्छी तरीके से चीज़ें समझ में आती हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ से ब्लैक शेड पिक किया है और मैं अब आउटर वी पर थोड़ा सा लगा लूँगी ताकि जो आउटर कॉर्नर्स हैं वो थोड़े इंटेंस होके दिखाई दे। तो मैं आउटर कॉर्नर पर और इनर कॉर्नर पर दोनों तरफ ये ब्लैक शेड पिक करूँगी। और आपने देख सकते हैं कि मैंने जो ब्रश लिया है वो पतला डोम शेप का ब्रश है। तो जब भी आप कॉर्नर्स पे वर्क करते हैं तो आप पतले जो शेड्स के डोम शेप के ब्रश होते हैं उनको लीजिए। और अगर आप इस तरीके की आई dummy के साथ और मेकअप भी देखना चाहते हैं तो वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अब मैंने हाफ कट क्रीज़ बनाऊंगी, इसके लिए मैंने एक फ़्लैट ब्रश लिया है। इस तरीके से आपको धीरे धीरे कट क्रीज़ बनानी है।
तो यहाँ मैंने लाइट शेड का कंसीलर यूज़ किया है। जब भी आप कट क्रीज बनाते हैं तो लाइट शेड का कंसीलर ही यूज़ करें या आई बेस भी आप यूज़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट मैंने कॉम्पैक्ट लगा के इसे सेट कर लिया है। अब मैंने एक शिमर शेड पिक किया है, रोज़ गोल्ड कलर का ये शेड है और मैं अपनी जो कट क्रीज बनाया था मैंने वहाँ पर मैं अप्लाई कर लूँगी। नेक्स्ट आपको क्या ध्यान देना है कि जैसे हम कट क्रीज बनाते हैं तो एक शेप जैसी बन जाती है तो उसको हमें डिफ्यूज़ करना होता है। तो हम उसके दोनों साइड जो है थोड़ा सा जो शेड है, डार्क शेड जो भी हमने क्रीज एरिया पर अप्लाई किया है वही शेड जो है हम हल्का हल्का अप्लाई करते हैं जिससे वो हार्श लाइनें डिफ्यूज़ हो जाएँ। नेक्स्ट मैंने स्विस ब्यूटी का यहाँ पर लिक्विड आई शेडो यूज़ किया है। इसके अंदर ग्लिटर्स होते हैं, बहुत अच्छी शाइन देते हैं आपकी आईज़ पर। आप देख सकते हैं मैं हार्श लाइन को डिफ्यूज़ कर रही हूँ इस तरीके से। इससे आपका eyemakeup बिल्कुल प्रोफेशनल लुक देता है। नेक्स्ट जितना भी मैस हुआ था इस तरीके से मैं ईयरबड की हेल्प से जो है शार्प लाइन दे दूँगी अपने आउटर वी पर। और यहाँ पर मैंने जेल लाइनर का यूज़ किया है, मास्क का जेल लाइनर मैं लगा रही हूँ। तो आप विंग क्रिएट कर सकते हैं या नॉर्मल लाइनर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ एक विंग क्रिएट कर रही हूँ। अब ये eyemakeup जो है अब फाइनल होने वाला है। यहाँ पर जो है लाइट काफ़ी ज़्यादा थी। अगर इस eyemakeup को आप थोड़ी सी डिम लाइट में देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगने वाला है। नेक्स्ट टाइम मैं थोड़ा डिम लाइट में ही बनाऊँगी। और नेक्स्ट मैंने फॉल्सेस लगाए। फॉल्सेस के बाद जो है ये eyemakeup हो जाता है कंप्लीट। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना ये eyemakeup आपको कैसा लगा और और किस तरीके के eyemakeup आप देखना चाहते हैं। ये देखिए डिम लाइट में कितना ब्यूटीफुल लग रहा था।